वहीं बीजेपी के राष्ट्रीय महासचिव दुष्यंत कुमार गौतम से खास बातचीत की है हमारे पॉलिटिकल एडिटर राजीव तिवारी ने, आइए आपको सुनाते हैं।
साथ बीजेपी के राष्ट्रीय महासचिव दुष्यंत गौतम जी हैं। सर, जिस तरह से राम मंदिर उड़ाने की धमकी दिया है पन्नू ने, उस पूरे मामले को आप कैसे देख, देख रहे हैं, क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, पुन्नू की धमकी से कोई हमारी सरकार को डरने वाली नहीं है, लेकिन देश में रहने वाले ऐसे लोगों को तो खुशी मिल ही रही होगी जो राम सेवकों पे गोली चलाते थे, जो सनातन को कुचलना चाहते थे, जो कहते राम पैदा ही नहीं हुए, मंदिरों में लड़की छेड़ने के लिए जाते हैं, ऐसे लोगों को तो खुशी हो रही होगी। लेकिन सरकार मजबूत है, शक्तिशाली है, ऐसे लोगों का जो असामाजिक तत्व है और देश को अस्थिर करना चाहते हैं, उसका समय पे आने पे मुंह तोड़ जवाब भी दिया जाएगा।
सर, देखा जाए तो महाराष्ट्र में और झारखंड में विधानसभा चुनाव है और उसके पहले जो बयानबाजी हो रही है, क्योंकि देखिए जो कांग्रेस के अध्यक्ष हैं उन्होंने जिस तरह से संतों पे जो सवाल खड़ा किए हैं, वस्त्र पे, भगवा वस्त्र पे सवाल खड़ा किए हैं, राहुल गांधी का जो बयान आया है, पूरे ओवरऑल मामले को कैसे देख रहे हैं और इन लोगों को क्या कहना चाहेंगे?
देखिएगा, ये चुनावों में ये बयानबाजी होती है। जब व्यक्ति हारता है ना जी, हारने के बाद उसका दिमाग खराब हो जाता है, वो पागल हो जाता है और पागल होने के बाद में ये बयानबाजी वो करता है। इसलिए कोई परेशानी वाली बात नहीं है। भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने वाली है, बुकलाट उन विपक्षियों की जुबान पर आ रही है और ये सच्चाई है।
सर, जिस तरह से उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने एक बयान दिया कि बटोगे तो कटोगे, एक रहोगे तो नेक रहोगे, तो उसी बयान के इर्द गिर्द तमाम बयान सामने आ रहे हैं, उसी को बड़ा चुनावी मुद्दा बनाया गया है। खास करके विपक्षी दल के जो नेता हैं, चाहे वो महाराष्ट्र में हो या झारखंड में हो, सवाल खड़ा कर रहे हैं, इन लोगों को क्या कहना चाहेंगे?
ये सच्चाई है, बटोगे तो कटोगे। अंग्रेजों ने फूट डालो राज किया, इतने साल तक राज किया, हमको ही कुचला। मुगलों ने सनातन को खत्म करने के लिए धर्म परिवर्तन कराया, दलितों ने धर्म परिवर्तन नहीं किया, इसलिए उनसे घिनौने काम कराए गए, उनको दलित और पिछड़ा बना दिया गया। तो ये नीति शुरू से ही चलती आ रही है और इसलिए योगी जी ने कहा है बटोगे तो कटोगे, सत्य है, सत्य है, सच्चाई है ये। इसलिए हमको एकजुट होकर, मजबूत होकर देश को आगे बढ़ाना है।
बहुत बहुत धन्यवाद सर आपको। कैमरा पर्सन योगेंद्र के साथ राजीव तिवारी, सच बेधड़क, दिल्ली।